दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Axis IAS YouTube channel पर। मैं हूं संदीप कुमार। आज हमारा टॉपिक है how to crack prelims 2024, यानी किसी का फर्स्ट अटेम्प्ट है तो किसी का सेकंड अटेम्प्ट है, किसी का फोर्थ, यानी जो भी आपका अटेम्प्ट है, है ना। हम फर्स्ट अटेम्प्ट को लेकर के बात करते हैं कि कैसे प्रिलिम्स को कैसे क्वालिफाई किया जाए, क्योंकि सबसे बड़ा रोड़ा जो है ना वो यही है, चाहे UPSC का प्रिलिम्स हो, यूपीपीएससी का या किसी भी स्टेट का प्रिलिम्स हो, क्योंकि यहाँ पर होता है ना फॉर्म भरने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, दस लाख है ना, सात लाख आठ लाख लोग फॉर्म भरते हैं लगभग, मैक्सिमम दस बारह लाख लोग हो जाते हैं। अब जब दस बारह लाख लोग फॉर्म भरेंगे तो सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम है कि यार इतने ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भर दिया है, मेरा कैसे होगा, मेरा कैसे होगा। देखो मुश्किल से आपको जो कंपटीशन करना है ना वो लाख पचास हज़ार लोगों के बीच में करना होता है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है प्रिलिम्स। जो लोग कहते हैं ना कि प्रिलिम्स बड़ा आसान है और तुक्के से पास किया जा सकता है, ये किया जाता है, उसमें कौन सा तुक्का ही तो लगाना है <laughs> या उसमें ऑप्शन को टिक करना है, तो उनके लिए मैं बता दूं कि हर साल अगर UPSC की बात करूं तो हिंदी माध्यम में हर साल लगभग ढाई से तीन लाख लोग प्रिलिम्स देते हैं, जिनमें से सिलेक्शन प्रिलिम्स क्वालिफाई करने वालों की संख्या तीन चार सौ पाँच सौ के आसपास होती है। ठीक है, तो हल्के में मत लेना। पीसीएस में ही बता रहा हूं कि हिंदी माध्यम में पीसीएस का भी रिजल्ट कम ज़्यादा होता रहता है। तो कुल मिलाकर के प्रिलिम्स कितने लोग पास करेंगे ये संख्या टिकी होती है आपकी मेंस सॉरी टोटल वैकेंसीज कितनी है, क्योंकि टोटल वैकेंसीज जितनी होंगी उससे दस गुना ज़्यादा बच्चे क्या किए जाएंगे, प्रिलिम्स को क्लियर कराए जाएंगे। अलग अलग ग्रुप में जनरल के कुछ होंगे, फिर ओबीसी के होंगे, एससी के होंगे, एसटी के होंगे, है ना, और डिसेबल लोग होंगे। तो कुल मिलाकर के अगर हम एंड सो ऑन पिछले ट्रेंड के हिसाब से बात करें, जैसे मैं देखता हूँ, अगर मैं पिछले ट्रेंड की, अभी मैं पीसीएस की बात कर रहा हूँ, जैसे 2021 से लेकर के 2023 इन तीन सालों की बात करूं तो प्रिलिम्स जो हुआ है ना वो अच्छा गया है। लगभग आपके दो पेपर होते हैं, जीएस फर्स्ट पेपर और GS second paper. First paper में आपके 150 क्वेश्चन पूछते हैं और यहाँ पर 100 क्वेश्चन पूछते हैं। इसको हम सी सेट के नाम से जानते हैं, सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट। तो इसमें क्या करना है, हमको 33% नंबर लाने होते हैं, अर्थात 33 क्वेश्चन सही करने हैं। कुल मिलाकर के बात करें तो पेज फंसता है जीएस फर्स्ट पेपर में। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ चीज़ें ध्यान देनी है। और देखो जो स्मार्ट वर्क करने वाले होते हैं ना वो इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। जैसे हमें नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट करने हैं, कि 150 के 50 करने हैं। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, 130 से लेकर के 140-45 क्वेश्चन अटेंड करते हैं। भाई इतने नहीं करने हैं, इतने करोगे अगर आपकी जीएस अच्छी नहीं होगी तो 100% मान के चलिए प्रिलिम्स आपका नहीं हो पाएगा।
आपको जाना है लगभग 110 क्वेश्चन से लेकर के 125 या मैक्सिमम 120 क्वेश्चन तक, क्योंकि 30-40 क्वेश्चन ऐसे होंगे ना जो आपकी पकड़ से बाहर होंगे। आप कितना भी कोशिश कर लो वो हो नहीं पाएंगे आपसे, क्योंकि कभी आपने उस एरिया को टच नहीं किया होगा, या हो सकता है उस सब्जेक्ट में आपकी उतनी अच्छी पकड़ ना रही हो, करंट अफेयर से कोई अतरंगी टाइप का क्वेश्चन पूछाया है ना, तो इस तरह के अगर क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे तो आपकी हवा टाइट, और हवा टाइट होने का मतलब है कि आपका वो क्वेश्चन तो गलत हो गया। अब गलत हो गया तो क्वेश्चन क्या करेगा, जो आपका क्वेश्चन सही हुआ होगा उसको वो क्या करेगा, माइनस कर देगा जाके। तो माइनस ना होने पाए, कम से कम माइनस होने पाए। अब जैसे मान लिया किसी ने 120 क्वेश्चन के आसपास करे, सपोज करो, इसको मैं क्लियर कर देता हूं, ठीक है। सपोज करो किसी ने 120 क्वेश्चन किए, ठीक है, 120 क्वेश्चन किसी ने, देखो मैथ समझ लोगे तो सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। मान लिया किसी ने एक सौ पच्चीस बीस क्वेश्चन करे, अब एक क्वेश्चन में आपको मिलते हैं 1.25 नंबर, ओके, क्योंकि एक 200 नंबर का है ना भाई, तो 1.25 नंबर मिलते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर आप एक निगेटिव करते हैं तो आपके कुछ नंबर कटेंगे, लेकिन अगर आप चार क्वेश्चन करते हो, तीन गलत करते हो, एक सही करते हो, तो आपको मिला शून्य, ठीक है, शून्य मिला और माइनस में चला जाएगा। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान देना है कि 120 में आपको क्या करना है, लगभग पंचानवे से ऊपर क्वेश्चन सही होने चाहिए। अगर पंचानवे सौ क्वेश्चन सही होंगे तो 20 गलत भी हो जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं होगा, आप सेफ होंगे। तो कुल मिलाकर के आपको क्वेश्चन, आप नंबर आप क्वेश्चन जो अटेंड करने हैं वो लगभग 110 से 120 क्वेश्चन के आसपास करने हैं। वो एरिया जहां से आपको ज़्यादातर क्वेश्चन अटेंड करने हैं वो मैं भी बता देता हूं। जैसे सपोज करो आपके करंट अफेयर्स, करंट अफेयर से आपके लगभग क्वेश्चन पूछे जाते हैं 30 से 35 क्वेश्चन, ठीक है। दूसरा जो सबसे बड़ा टॉपिक है वो हिस्ट्री है, ठीक है। हिस्ट्री से लगभग 25 से 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद आता है आपका पॉलिटी। पॉलिटी सेगमेंट से आपके इजी टाइप के क्वेश्चन लगभग 25 क्वेश्चन, 22 से 25 होते हैं। यही हाल तुम्हारा जियोग्राफी का है, लगभग 20 से 22 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जियोग्राफी से। इको से, इको से भी लगभग 18 से 20 क्वेश्चन हो जाते हैं। साइंस एंड टेक, ठीक है, साइंस एंड टेक से आपसे ज़्यादा क्वेश्चन लगभग 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Physics, chemistry, bio, bio portion में लगभग आपको क्या करने होते हैं, लगभग पंद्रह सोलह क्वेश्चन बायो पोर्शन से सिर्फ पूछता है, जैसे आपके विटामिन्स हो गए, मिनरल्स हो गए, है ना, और आपके जो क्या बोलते हैं उसको डिजीज़ वाली चैप्टर हो गए, उनसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो आपको तैयार रखना है। तो ये मोटा मोटा आंकड़ा है आपका, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन्वायरमेंट को अगर ले लें तो ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और इन्वायरमेंट को मिला करके लगभग पंद्रह क्वेश्चन होते हैं और यहाँ मास्टरी करने की आवश्यकता नहीं होती। अब देखो तीस पैंतीस क्वेश्चन यहाँ है और इसमें छः मंथ्स का करंट अफेयर्स आपको करना होता है। छः मंथ्स का करंट अफेयर कर लो तो आप बहुत सेफ जोन में हो। जैसे आपको पुरस्कार याद करने होते हैं, ठीक है, अभी जैसे खेल पुरस्कारों की घोषणा हुई, खेल पुरस्कार मिले सबको। उसके अलावा तुम्हारे पद्मश्री पुरस्कारों का 26 जनवरी के दूसरे दिन आपका पद्म पुरस्कार वितरित किए जाते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार मिले हुए हैं, कुछ मूवीज़ को पुरस्कार मिलते हैं, कुछ ऐसे राइटर हैं जिन्होंने अपनी पुस्तकों का विमोचन किया है, तो उन चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। अभी विश्व कप गया है, है ना, इंडिया फाइनल से बाहर हुई है, तो विश्व कप के बारे में ट्वेंटी ट्वेंटी इस तरह की चीज़ें काफ़ी सारी पूछी जाती हैं। मान लीजिए इस तरह के क्वेश्चन पाँच से आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके अलावा हिस्ट्री का करंट अफेयर्स बन जाता है, पॉलिटी का करंट अफेयर्स बन जाता है, इकोनॉमी का करंट अफेयर्स बन जाता है, ज्योग्राफी का करंट अफेयर्स बन जाता है, साइंस एंड टेक का करंट अफेयर्स बन जाता है। तो ये आपके सब्जेक्ट के हिसाब से कवर हो जाएंगे। अब देखो ध्यान वो देना है, जैसे आपकी हिस्ट्री बहुत अच्छी है, काफ़ी सारे बच्चों की हिस्ट्री काफ़ी अच्छी होती है, तो आपको हिस्ट्री पे फोकस करना है कि मान लिया तीस क्वेश्चन हिस्ट्री से पूछे गए, तो इसमें ये मान के चलना कि बाईस क्वेश्चन से बीस से बाईस क्वेश्चन आपको सही करने हैं। ओके, इतना कॉन्फिडेंट होके जाना। करंट अफेयर्स में मैं मानता हूं कि आप पंद्रह क्वेश्चन से सोलह क्वेश्चन कर लेंगे, सही कर लेंगे, आपके टॉपिक से भी मिल जाएंगे। यही हाल पॉलिटी में, पॉलिटी अगर एम लक्ष्मीकांत आप ढंग से कर लेते हैं तो ये मान के चलिए एम लक्ष्मीकांत से ही आपको सीधे सीधे अठारह से बीस क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद NCERT कुछ अतरंगी टाइप के क्वेश्चन होंगे तो उनको आपको छोड़ देना है। याद रखना सिंपल क्वेश्चन को नहीं छोड़ना है, सिंपल क्वेश्चन को करना ही करना है, सही करना है, गलत तो बिल्कुल नहीं करना है। मॉडरेट किस्म के क्वेश्चन पे आपको ठीक ठाक एवरेज लेना है और जो टफ क्वेश्चन है उनको बिना सोचे समझे छोड़ देना है। इसीलिए आपको मैंने बताया कि 120 क्वेश्चन ही करने हैं, 30 क्वेश्चन आपको ड्रॉप कर देने हैं जो अतरंगी टाइप के हैं। अतरंगी टाइप के क्वेश्चन करने का मतलब ये हुआ कि आपने अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारी। दूसरा, सिंपल क्वेश्चन गलत करने का मतलब हुआ तो भी आपने अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारी। जो भी प्रिलिम्स पास करने वाले बच्चे होते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो करते हैं कि सिंपल वाले क्वेश्चन को बिल्कुल गलत नहीं करते, या तो सही करेंगे या तो करेंगे ही नहीं, ठीक है। इसीलिए आपसे कहा जाता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ठीक से रीड करना चाहिए। कम से कम आपको ये पता लग जाएगा कि क्वेश्चन कैसे पुटअप किए जाते हैं, किस टाइप की लैंग्वेज यूज होती है।
ओके, तो वो सारी कर लेंगे ना तो आपको प्रैक्टिस में आ जाएंगे। उसके बाद हिस्ट्री हो गया आपका, करंट अफेयर्स हो गया, फिर आता है पॉलिटी सेक्शन। पॉलिटिक्स सेक्शन में मैं बता दिया जैसे आपका कोर एरिया है, संविधान के कितने भाग हैं, किस भाग में क्या है, अनुसूचियां कितनी हैं, किन अनुसूची, कौन सी अनुसूची में क्या लिखा गया है, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा आप संसद में चले आइए, फंडामेंटल राइट्स में चले आइए, डीपीएसपी में चले आइए, राज्यपाल राष्ट्रपति में अंतर डिफरेंस करिए, डिफरेंशिएट करिए। उसके बाद जो schedule tribe schedule caste areas हैं उन पर फोकस करिए। कुछ नए एक्ट अगर बन के आए हैं, मानवाधिकार जैसे परिषद वगैरह है, मानवाधिकार आयोग है, कौन से संवैधानिक निकाय हैं, कौन से वैधानिक निकाय हैं, कौन से सांविधिक निकाय हैं, ये अंतर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है, है ना, उनकी जैसे अक्षमता के आधार पर उनको बाहर कर दिया जाता है, आपात उपबंध हमारे किस प्रकार के हैं, तो ये सारे पॉलिटी के सेगमेंट हैं, इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, इस बार भी पूछे जाएंगे। पिछली बार जियोग्राफी में देखा कि 11 क्वेश्चन लगभग इंडियन जियोग्राफी से थे और 11 क्वेश्चन लगभग वर्ल्ड जियोग्राफी से थे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जियोग्राफी के पोर्शन में जैसे भौतिक भूगोल है आपका, एग्रीकल्चर पोर्शन है, ठीक है, और मृदा से रिलेटेड चैप्टर हैं, उसके अलावा तुम्हारा परिवहन से रिलेटेड चैप्टर है, इन चैप्टर को जरूर करना। <coughs> भौतिक भूगोल में तुम्हारी नदियाँ, महासागर, झीलें, पहाड़, पर्वत, कम से कम भारत के तो आपको पता ही होने चाहिए, वो सारी चीज़ें कर लेंगे। उसके बाद वर्ल्ड ज्योग्राफी में आपको क्या करना है, जो प्रमुख झीलें हैं, जैसे अभी इजराइल हमास में युद्ध हुआ, रसिया यूक्रेन वार हो रहा है, है ना, चाइना में डिस्प्यूट हुई, अभी मालदीव में आ, कुछ अतरंगी सा कुछ हुआ, ठीक है, हमारे प्रधानमंत्री ने कुर्सी क्या डाली, पूरा मालदीव बह गया, मतलब लक्षद्वीप में प्रधानमंत्री जी घूमने गए, फोटो वगैरह सेल्फी वगैरह करी थी, तो मालदीव को इस बात पे बुरा लग गया कि भाई आपने कैसे कर दिया, वहाँ के कुछ मंत्रियों ने आपत्तिजनक बयान दे दिए, भाई मंत्री तो बर्खास्त हुए, मालदीव को भी रही सही कसर पूरी हो गई। तो कुल मिलाकर के देखो सिंपल सी चीज़ें हैं, अगर आप तरीके से करेंगे तो आराम से प्रिलिम्स तो हो ही जाएगा, उसकी मैं गारंटी ले सकता हूँ। उसके अलावा फिर आते हैं इकोनॉमिक पे। बेसिक इकोनॉमी आपकी जितनी है, खासकर कक्षा ग्यारह, कक्षा नौ, दस, ग्यारह की NCERT आपको हंड्रेड परसेंट पता होना चाहिए, ठीक है। बेसिक इकोनॉमी से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ किताबें लिखी गई हैं इकोनॉमिक्स पे, जैसे जे एस कीन्स ने क्या लिखा है ना, और कार्ल मार्क्स, तो इस तरह की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जो सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी है, बैंकिंग सेक्टर है, उत्तर प्रदेश का विशेष जो चीज़ें हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो ये आपका हो जाएगा। साइंस एंड टेक में देखो, अगर UPSC की बात करूं तो UPSC में क्या होता है, करंट जो क्या बोलते हैं, जो टेक्नोलॉजी पोर्शन होता है, चाहे स्पेस टेक्नोलॉजी हो, बायोटेक्नोलॉजी हो, है ना, क्वांटम टेक्नोलॉजी हो, ठीक है, और ये तुम्हारी रोबोटिक्स हो, इनसे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। लेकिन UPPSC में इस तरह के अतरंगी टाइप के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। देखो बायो पोर्शन से आपका बेसिक बायो से लगभग 10 से 12 क्वेश्चन मिलेंगे।
फिजिक्स से, केमिस्ट्री से लगभग आठ दस क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो ये आपका कोर एरिया है। अगर हम मान के चलते हैं, उसके बाद यूपी स्पेशल आ जाता है। यूपी स्पेशल इकोनॉमी एनवायरनमेंट है ना, तो वो सारी चीज़ें आपको इतिहास के साथ, जैसे अठारह सौ सत्तावन का संग्राम में यूपी बढ़िया पार्टिसिपेशन करता है, तो उसके बारे में आपको ठीक से पता होना चाहिए। अब यूपी स्पेशल में देखो सिलेबस तो बहुत बड़ा है और बचे हुए टाइम में आपको क्या करना है। यूपी स्पेशल में हिंदी मीडियम उसके पीसीएस के लिए बता रहा हूँ, आईएएस के लिए नहीं आता, उसमें नहीं पूछा जाता। यूपी स्पेशल में आपको क्या करना है, देखो जैसे यूपी का इतिहास, भूगोल है ना, पॉलिटी, उत्तर प्रदेश राज्य विधानमंडल के बारे में, जिसको हम राज्य विधानमंडल कहते हैं, है ना, यहाँ की चुनावी राजनीति, चुनावी राजनीति के बारे में। उसके अलावा यूपी में जाएंगे तो जो जीआई टैग जिन स्थानों पे जिन चीज़ों को मिला है, जैसे अयोध्या है ना, अयोध्या के बाद जो हमारा मगध का उत्कर्ष हुआ है ना, सोलह महाजनपदों में यूपी में कई सारे महाजनपद थे, उनके बारे में इतिहास का ये पोर्शन है, वहाँ से मिल जाएगा। उसके अलावा अगर बात करें तो और भी कई सारी चीज़ें हैं उत्तर प्रदेश में, है ना, जैसे पर्यटन को बड़ा बढ़ावा दिया जा रहा है, है ना, बजट, अंतरिम बजट अभी कल ही आया है, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। स्टेट स्पेसिफिक जो क्वेश्चन, माने स्टेट बजट जो है आपका, उसके बारे में आपको ठीक ठाक आइडिया होना चाहिए। पिछली बार दो क्वेश्चन स्टेट बजट से पूछे गए थे। बजट, अंतरिम बजट क्या होता है, इसके बारे में हो सकता है पीसीएस में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इकोनॉमी, यूपी की इकोनॉमी कैसी है, क्या क्या चीज़ें हैं उसमें, कुछ प्रसिद्ध ज़िले हैं जहाँ पर जैसे ताले के लिए आपको अलीगढ़ का नाम याद आता है, लकड़ी के शाहजहाँपुर वगैरह हैं, तो ये प्रमुख स्थान है, प्रमुख तीर्थ स्थल भी हैं यूपी में, ठीक है। मेले हैं प्रमुख, वो कहाँ पर कहाँ क्या है, मिलान करने के लिए कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। तो यूपी का एरिया बहुत बड़ा है और एरिया के हिसाब से क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा है। तो यूपी स्पेशल किसी नॉर्मल बुक से पिछले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करते हुए आपको इन चीज़ों को कर लेना है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम बचा नहीं है, और टाइम बचा नहीं है तो इसका मतलब सीधा सा क्या है कि टाइम तो कम ही है आपके पास। तो इतना सी सारी चीज़ें कर लेंगे भाई, छः सात सब्जेक्ट हैं और लाइवल है, इतने दिन में आराम से हो जाएगा। जो स्मार्ट लोग होंगे वो कर लेंगे, जो शड्डी टाइप के लोग होंगे वो नहीं कर पाएंगे, है ना। और देखो एग्ज़ाम पास होना ना होना ये कभी कभी इस पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। अगर आपके 120-25 नंबर आपके आराम से आ जा रहे हैं तो आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएंगे, तो इसकी टेंशन नहीं लेना है।
ठीक है। इसकी टेंशन इसलिए नहीं लेना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करने हैं, गलत कम से कम करने हैं। फिर भी अगर आपके क्वेश्चन गलत ज़्यादा हो रहे हैं तो कोशिश करनी है कि आपको 120 125 क्वेश्चन करके अपने गलत वाले क्वेश्चन का आइडिया इसी तरफ शिफ्ट कर लेना है, यानी 100 के पार शिफ्ट कर लेना है। जैसे मान लिया, देखो कहने का मतलब क्या है, जैसे 125 क्वेश्चन आपने किए और 20 क्वेश्चन आपने गलत कर लिए तो आपके पास 105 क्वेश्चन सही बचते हैं, तो 5 तो ये चले ही जाएंगे, एक दो इधर से चले जाएंगे, तो कुल मिलाकर के आप सेफ जोन में रहेंगे। लेकिन आपने 35 गलत कर दिए 125 क्वेश्चन में, फिर आपके पास 90 बचे, 90 में कुछ माइनस होंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये नहीं करना है, आपको 100 के पार सही क्वेश्चन रखने हैं, ठीक है। और 100 के पार तो मतलब प्रिलिम्स पार, जैसे होते हैं ना आप, अब की बार 400 पार, मोदी जी ने क्या कहा, अब की बार 400 पार। और जितने भी आ, मतलब भाजपाई लोग हैं ना, वो भी कहते हैं अब की बार 400 के पार। तो वही आपको भी अपना एक स्टैंडर्ड बनाना है कि नहीं अब की बार 100 के पार, मतलब 100 क्वेश्चन पार सही करने हैं आपको। 100 क्वेश्चन पार कर लेंगे तो ये मान के चलिए प्रिलिम्स आपका आराम से क्लियर हो जाएगा, नो इफ नो डाउट, ठीक है। और अगर आप अभी कुछ लोग ऐसे होंगे जो बिगनर्स होंगे, अभी हाल फिलहाल में तैयारी करे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी नहीं होगी, तो वो भी टेंशन नहीं लें। उत्तर प्रदेश पीसीएस में अभी अटेम्प्ट काउंट नहीं होते, कितने भी अटेम्प्ट 40 साल तक दे सकते हैं। तो और जिन लोगों की तैयारी बहुत अच्छी नहीं है, जिन लोगों को लगता है कि नहीं जॉब के साथ तैयारी कर सकते हैं, तो वो भी वो ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा बहुत टाइम मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं 2025 के एग्जाम में बैठना, 2025 की प्रिपरेशन करना, तो हम अपने सिलेबस जैसे हिस्ट्री और पॉलिटी को लेकर के हम आ रहे हैं, कुछ ज्योग्राफी की मोटी मोटी चीज़ें होंगी, है ना, खासकर प्रिलिम्स ओरिएंटेड हम अपना बैच रखेंगे। और जिन लोगों को प्रिलिम्स में दिक्कत है हम उनको सॉर्ट आउट करेंगे। और जहां पर आपको ये समझ में आता है कि नहीं हमें प्रिलिम्स के लिहाज से प्रिपरेशन करनी चाहिए, प्रिलिम्स की गारंटी मैं लेता हूं, वो तो मैं पास करा ही दूंगा, ठीक है। तो इतना याद रखना कि प्रिलिम्स में क्या कैसे जो भी नॉर्म्स हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, है ना। और प्रिलिम्स देखो, प्रिलिम्स एक ऐसा वनडे टाइप का एग्जाम है जहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, जहां पर आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा, पेपर को कैसे हम डील करें, कैसे टैकल करें। और एक बार ये आपने समझ लिया ना तो आपके लिए चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं, ठीक है। तो जो भी प्रिलिम्स दे रहे हैं उत्तर प्रदेश का, तो उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और aro aro का एग्ज़ाम है, जिन लोगों का aro aro का एग्ज़ाम लगा हुआ है, अब वो aro aro ओरिएंटेड पढ़ना स्टार्ट करें। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच. जो लोग नए हैं चैनल को Subscribe करें, वीडियोज़ को लाइक करें और हमारे Telegram Chanel को ज्वाइन करें। Thank you very much.